तो बच्चों, हम कर रहे हैं कक्षा सातवीं की फरवरी महीने की वर्कशीट, जो कि गणित विषय की है। ठीक है, गणित की फरवरी माह की वर्कशीट है। इसमें सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है, पिताजी का नाम, शाला का नाम मतलब संस्था, आपके स्कूल का नाम लिखना है, यहाँ कक्षा लिखनी है। ठीक है, और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो इसमें जो प्रश्न पहला है, खंड अ का प्रश्न जो पहला है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। किसी शहर का सोमवार का तापमान माइनस, ठीक है, ऋण दस डिग्री सेंटीग्रेड था। अगले दिवस तापमान में तीन डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि हो गई तो उस दिन का तापमान होगा। तो माइनस दस था, ठीक है, तीन की वृद्धि हो गई तो कितना हो जाएगा? तो ये माइनस दस में से तीन की वृद्धि हो गई, तीन की वृद्धि हो गई, ठीक है, तो यहाँ पे उत्तर आ जाएगा ऋण का, ठीक है, ऋण का सात, तो यहाँ पे आ जाएगा ऋण का सात, ठीक है, ऋण का सात आएगा। माइनस के दस में से तीन घट जाएँगे, ठीक है, तो ऋण का सात आएगा क्योंकि चिन्ह हमेशा बड़ी संख्या का आता है, तो यहाँ पे ऋण का सात हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है रामू के पिता की, ठीक है, रामू के पिता की वर्तमान आयु रामू की आयु के तीन गुने से अधिक है। यदि रामू की वर्तमान आयु एक्स वर्ष है तो इस कथन का व्यंजक रूप होगा। तो रामू की वर्तमान आयु एक्स वर्ष हो गई, ठीक है, रामू की वर्तमान आयु एक्स है तो उसके पिताजी की आयु कितनी है? पिताजी की आयु जो है रामू की आयु के तीन गुने से आठ अधिक है, मतलब रामू की आयु एक्स है, पिताजी की आयु तीन गुना मतलब तीन का गुना है से आठ अधिक है, मतलब तीन एक्स, तीन एक्स धन आठ हो जाएगा। तो यहाँ पे ये उत्तर आएगा तीन एक्स धन आठ। इस उत्तर को हमें यहाँ पर लिखना भी है, ठीक है, इसमें भी आप लिखोगे, ठीक है, इसमें भी आप लिखोगे तीन एक्स धन आठ। इसके बाद प्रश्न नंबर जो तीसरा है, निम्नलिखित में से कौन सा समकोण त्रिभुज की भुजाओं को दर्शाता है? तो इसमें आएगा सी वाला, ठीक है, हमको यहाँ लिखना भी पड़ेगा छह आठ और दस। अब अगला जो प्रश्न है चौथा, दी गई आकृति में छायांकित भाग पूर्ण का कितने प्रतिशत है? तो छायांकित भाग पूर्ण का कितने प्रतिशत है, ठीक है, तो पूरे भाग का कितना प्रतिशत है? तो यह जो चार भागों में विभाजित है, यह छायांकित जो है आकृति चार भागों में विभाजित है, इनमें से जो तीन भाग है वह छायांकित है और एक भाग छायांकित नहीं है। तो यह यदि हम इसको पूरा सौ माने, ठीक है, इसको पूरा सौ माने क्योंकि यहाँ परसेंट में दे रखा है, इसको यदि पूरा सौ माने तो सौ में से सौ के चार भाग हम कर देंगे, मतलब हर भाग में पच्चीस पच्चीस आएगा, यहाँ पच्चीस, यहाँ पच्चीस और यहाँ पच्चीस, तो तीन भाग जो है पच्चीस और पच्चीस पचास और पच्चीस पिचहत्तर जो भाग है वो छायांकित है, तो मतलब यहाँ पर आएगा सी वाला पिचहत्तर प्रतिशत।
इसके बाद अगला है, मैंने इसे 800 में खरीदा, ठीक है, दुकानदार, और मैं इसे 1000 में बेचता हूँ। मतलब कोई सामान किसी दुकानदार ने 800 रुपए में खरीदा और हजार रुपए में बेच रहा है। उक्त लेन देन में मेरा लाभ या हानि प्रतिशत कितना है? तो दुकानदार ने सामान 800 में खरीदा था और हजार में बेचा, ठीक है, हजार में उसने बेचा और खरीदा कितने था, में था? 800 में खरीदा था, तो उसको लाभ कितना हुआ, फायदा हुआ है नुकसान, पहले बताओ। तो इसमें तो उसको फायदा हुआ है क्योंकि उसने 800 में ही खरीदा था, कम में खरीदा था और हजार रुपए में बेच दिया, मतलब उसको 200 रुपए का लाभ हुआ है, ठीक है, 200 रुपए का लाभ हुआ है। तो यहाँ पर उसका प्रतिशत पूछा है, ठीक है, लाभ का प्रतिशत पूछा कि कितना प्रतिशत लाभ हुआ। तो सामान खरीदा था उसने 800 में, ठीक है, 800 का कितना प्रतिशत, मान, माना कि एक्स प्रतिशत होगा कितना, 200, ठीक है, 200 का लाभ हुआ है, इसलिए 800 का कितने प्रतिशत होगा 200, तो ये हम निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा x बराबर 200 गुणा 100 बटे 800, दो जीरो से दो जीरो काट दी। अब यहाँ पर हम इसको काट देंगे, चार से चार दूना आठ, चारों पंजो बीस और जीरो, फिर से दो एकम दो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, तो यहाँ पे आ गया पच्चीस प्रतिशत। क्या हुआ उसे, पच्चीस प्रतिशत लाभ हुआ है, ठीक है, पच्चीस प्रतिशत लाभ, ठीक है, क्योंकि लाभ की गणना हम जितने में उसने सामान खरीदा था उसमें से करेंगे, तो उसने जो सामान 800 में 800 रुपए में खरीदा था तो 800 का परसेंट निकाल रहे, तो हमने मान लिया कि वह एक्स परसेंट लाभ हुआ उसे, है ना, ठीक है, एक्स परसेंट लाभ हुआ तो एक्स बटे सौ बराबर है, कितना है लाभ, तो उसको 200 रुपए हुआ, हमें परसेंट निकालना था, तो एक्स का मान निकाल लिया हमने, तो एक्स बराबर होगा 200 गुणा सौ बटा आठ सौ, तो इस प्रकार 25 आंसर आ गए, तो 25 परसेंट हुआ है। अब अगला जो प्रश्न नंबर दूसरा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तीन गुणा ऋण के चार को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। तो सबसे पहले हम इसको हल कर देंगे कि तीन में ऋण चार का गुणा करेंगे तो कितने आ जाएंगे, तीन चौक बारह, और ऋण का आएगा क्योंकि धन और धन और ऋण का गुणा होगा तो ऋण ही आएगा, तो ऋण के बारह आएंगे, तो ऋण के बारह संख्या रेखा पर हमें निरूपित करने हैं। तो ऋण के बारह जो है संख्या रेखा पर यहाँ पर है, ठीक है, संख्या रेखा पर यहाँ पर है, हमने बता दिया ऋण के बारह। जो प्रश्न है, निम्नलिखित सारणी के अंतिम स्तंभ को पूरा कीजिए। तो यहाँ एक समीकरण दे रखा है और यहाँ पे चर का मान दे रखा है और बताइए कि समीकरण संतुष्ट होती है या नहीं, हाँ या नहीं, यहाँ लिखना हमें। तो ठीक है, इसको हल करना पड़ेगा। तो x धन चार बराबर जीरो है और x धन चार, तो यहाँ चर का मान दे रखा, ठीक है, चर का मान x धन चार दे रखा है, ठीक है, तो यहाँ पे x का मान दे रखा तो यहाँ पे आना चाहिए, ये यहाँ पे आना चाहिए था x बराबर धन के चार, ठीक है। तो समीकरण हम अच्छे से हल कर पाएँगे। X बराबर धन के चार आना चाहिए था यहाँ पे, तो x के स्थान पर हम लिख देंगे, x के स्थान पर लिख देंगे चार धन चार, ठीक है, चार धन चार बराबर जीरो, तो आठ बराबर जीरो, तो यह समीकरण संतुष्ट नहीं हो रही है, क्योंकि समीकरण के दोनों तरफ के मान बराबर आएँगे तो ही समीकरण संतुष्ट होगी, तो इसमें हम लिख देंगे नहीं, ठीक है, नहीं। और यहाँ पर ये सुधार करके आपको x बराबर चार करना पड़ेगा तो ये सही है। दूसरा है x धन चार बराबर जीरो और x बराबर लिखा है ऋण के चार, तो x के स्थान पर हम लिख देंगे ऋण के चार धन चार बराबर जीरो, तो धन और ऋण आपस में कट जाएँगे तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, जीरो बराबर जीरो, तो यह जो समीकरण है यह संतुष्ट हो रही, तो यहाँ हम लिखेंगे हाँ। अब पांच वाई बराबर पच्चीस और y का मान दे रखा है यहाँ पांच, तो y के जगह हम y का मान रख देंगे पांच, तो पांच y की जगह पांच लिख दिया, ठीक है। पांच वाई मतलब पांच गुणा y है, तो y के स्थान पे हमने y का मान रख दिया बराबर पच्चीस, पांच में पांच का गुणा करेंगे तो पच्चीस बराबर पच्चीस, तो यह समीकरण संतुष्ट होती है, हाँ लिखेंगे यहाँ पे। अब अगला जो है पांच वाई बराबर पच्चीस और y बराबर जीरो, तो पांच गुणा y की जगह जीरो बराबर पच्चीस, किसी भी संख्या में जीरो का गुणा होता है तो जीरो हो जाता है, तो जीरो बराबर पच्चीस, तो यह जो समीकरण संतुष्ट नहीं हो रही है क्योंकि इसके दोनों ओर की संख्या बराबर नहीं है। अब अगला जो सवाल है, रेनू अपने बगीचे में चार पौधे एक पंक्ति में लगाती है, दो क्रमागत पौधों के बीच की दूरी तीन बटा चार मीटर है, प्रथम एवं अंतिम पौधे के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो देखो रेनू अपने बगीचे में चार पौधे एक पंक्ति में लगाती है, तो ठीक है, ये चार पौधे हो गए, एक दो तीन चार पौधे लगा दिए, ठीक है। दो क्रमागत पौधों के बीच की दूरी तीन बटा चार है, मतलब इन दोनों के बीच की दूरी है तीन बटा चार, इन दोनों के बीच की भी दूरी है तीन बटा चार और इन दोनों के बीच की भी दूरी है तीन बटा चार। अब प्रथम एवं अंतिम पौधे के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, मतलब हमें प्रथम और अंतिम पौधे मतलब यहाँ से यहाँ तक की दूरी ज्ञात करनी, तो इनकी दूरी कितनी है ये होगी, इन तीनों का यदि जोड़ देंगे तो इनकी दूरी आ जाएगी। तो हम यहाँ पर करेंगे तीन बटे चार धन तीन बटे चार धन तीन बटे चार। अब इन तीनों को जोड़ेंगे क्योंकि नीचे हर समान है सबके, ठीक है, नीचे के हर समान है इसलिए ऊपर के अंश भी हम जोड़ देंगे, तीन और तीन छह और तीन नौ, नौ बटे चार। तो अंतिम पौधे और प्रथम और अंतिम पौधे के बीच की दूरी आ जाएगी नौ बटे चार। हम इसको और भाग भी लगा सकते हैं, ठीक है, नौ में चार का भाग भी लगा सकते हैं, तो चार दूना आठ हो जाएगा।
चार दूना आठ हो जाएगा और एक बचेगा, ठीक है, एक दशमलव की ज़ीरो लग जाएगी, फिर चार दूनी आठ करेंगे, फिर दो दशमलव की ज़ीरो चार पंचो बीस, ठीक है, इस प्रकार भी हम कर सकते हैं। इसको हम नौ बटे चार भी हम लिख सकते हैं क्योंकि हमें सवाल में भी इसी तरह से लिखा था। अब अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित कोणों के युग्म में पूरक एवं संपूरक कोणों में वर्गीकरण कर उत्तर हाँ या नहीं में लिखिए। तो पूरक कोण कौन से होते हैं? पूरक कोण वे दो कोण होते हैं जिनका मान या जिनका योग 90 डिग्री होता है। पूरक कोण वे दो कोण होते हैं जिन दोनों कोणों का योग 90 डिग्री हो जाता है तो वो पूरक कोण कहलाते हैं। और संपूरक कोण वे दो कोण होते हैं जिनका योग 180 डिग्री होता है। कितना? 180 डिग्री होता है। तो हमें यहाँ देख लेने हैं कि किन किन कोणों का योग 180 डिग्री हो रहा है और किसका 90 डिग्री है। तो यहाँ पे पूरक कोण, ठीक है, पूरक कोण हाँ या नहीं लिखना और यहाँ पे भी हाँ नहीं। तो तिरसठ और 117, तो तिरसठ और 117 मिलके हो जाएँगे 180। तो यह जो है 180 क्या है? पूरा संपूरक कोण है, तो हम हाँ यहाँ हाँ लिखेंगे और यहाँ नहीं। उसी प्रकार इकसठ और उनतीस, तो इकसठ और उनतीस हो जाएँगे नब्बे डिग्री के, तो नब्बे डिग्री का हो रहा मतलब ये पूरक कोण है और यहाँ लिख देंगे नहीं। उसी प्रकार छत्तीस और चौपन, तो छत्तीस और चौपन मिलके नब्बे डिग्री हो जाएगा, तो यहाँ हम लिखेंगे हाँ और यहाँ लिखेंगे नहीं। उसी प्रकार अट्ठासी और बानवे, ठीक है, अट्ठासी और बानवे, अट्ठासी और बानवे, आठ और दो दस की ज़ीरो, अस्सी का एक, नौ और एक दस और आठ अठारह, एक सौ अस्सी डिग्री हो रहा, मतलब ये संपूरक कोण है, तो हम यहाँ लिखेंगे हाँ और यहाँ लिखेंगे नहीं। अगला प्रश्न है, दी गई आकृति में कितनी सममित रेखाएँ दर्शाइए। तो सममित रेखा वह रेखा होती है जो कि किसी आ, किसी चित्र को या किसी आकृति को दो बराबर भागों में बांट सकती है, ठीक है, दो बराबर भागों में बांट सकती। तो हम देख लेते हैं कि इस चित्र में कितनी सममित रेखाएँ हो सकती। तो एक रेखा तो यह बन सकती है, ठीक है, यहाँ से ये दो बराबर भागों में बढ़ जाएगा, ठीक है, एक रेखा यहाँ हो सकती है जिससे कि ये दो बराबर भागों में बढ़ जाएगी जाएगी तो यहाँ पे आएगा उत्तर दो और सममित रेखाओं की संख्या आ जाएगी दो। अगला प्रश्न है, निम्नांकित प्रश्नों को हल कीजिए। 20 से छोटी अभाज्य संख्याओं के ऐसे चार युग्म लिखिए जिनका योग पांच से विभाज्य हो। तो 20 से छोटी जो अभाज्य संख्याएँ है वो हो जाएगी एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, सत्रह और उन्नीस, ठीक है। तो यहाँ पर हमें युग्म बनाने हैं जिससे कि ऐसी संख्याओं के युग्म बनाने हैं जिनका योग पांच से विभाजित, जिनका योग यदि जोड़ करें तो पांच से विभाजित हो जाए। तो यहाँ पे हो जाएगा एक धन नौ, ठीक है, एक धन नौ बराबर दस होते हैं जो कि पांच से विभाजित है, पांच दूना दस हो जाएगा। उसी प्रकार तीन और सात का योग, तीन धन सात, तीन और सात हो जाएंगे दस, और ये भी पांच से विभाजित हो जाएगा। तो पहला युग्म, दूसरा युग्म, तीसरा युग्म हो जाएगा नौ वाला, नौ और एक दस हो जाएंगे, नौ और एक दस, ठीक है। उसी प्रकार तेरह है, तेरह और सात, ठीक है। चौथा है तेरह धन सात बराबर बीस, जो कि पांच से विभाज्य है। उसी प्रकार हो जाएगा सत्रह और तीन, सत्रह धन तीन बराबर बीस। तो इस प्रकार से यह पांच से विभाज्य हो जाएगा। एक धन नौ डबल आ गया था, हम इसको काट देंगे। तो इस प्रकार चार हमने जो बना दिए हैं, ये तीन हो जाएगा और ये चार, चार युग्म हम हमने चार युग्म बना दिए जो कि पांच से विभाज्य होंगे। अब अगला प्रश्न है, यदि आपके परिवार में आठ व्यक्तियों के लिए छह दिन का पर्याप्त छह दिन का पर्याप्त खाद्य सामग्री है, यदि आपके घर चार मेहमान और आ जाए तो यह सामग्री कितने दिनों के लिए पर्याप्त होगी? ठीक है, तो इसको करने का आसान तरीका है, चूंकि आठ व्यक्तियों के लिए आठ व्यक्तियों के लिए पर्याप्त सामग्री बराबर छह दिन की, छह दिन की है, ठीक है। इसलिए एक व्यक्ति के लिए, एक व्यक्ति के लिए पर्याप्त सामग्री, एक व्यक्ति के लिए पर्याप्त सामग्री बराबर, क्योंकि आठ व्यक्तियों को छह दिन तक वो खाद्य सामग्री चलेगी, तो एक व्यक्ति के लिए कितने दिन चलेगी? तो ज्यादा दिन चलेगी या कम? ज्यादा दिन चलेगी, एक व्यक्ति खाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा आठ गुणा छह, ठीक है। इसी इसीलिए या इसी प्रकार यदि चार मेहमान आ जाए, ठीक है, चार मेहमान आ जाए मतलब कितने लोग हो जाएंगे? आठ लोग तो पहले से ही है, चार और आ जाएंगे मतलब बारह व्यक्तियों के लिए, ठीक है। बारह क्यों हुए? क्योंकि आठ तो पहले से ही है, आठ व्यक्तियों के लिए छह दिन पर्याप्त थी और चार मेहमान और आ गए तो आठ और चार बारह हो गए, तो बारह व्यक्तियों के लिए, बारह व्यक्तियों के लिए कितनी होगी? आठ गुणा छह बटा बारह। अब इसको भाग लगा देंगे, छह कम छह, छह दूना बारह, दो एक कम दो, दो चौक आठ, तो ये हो गए चार दिन। यदि चार मेहमान और आ जाए तो वह सामग्री कितने दिन और चलेगी? चार दिन। तो उत्तर होगा इसका चार दिन।
ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चौथा, दो प्रकार की पेटियाँ हैं जिनमें आम रखे हुए हैं। प्रत्येक बड़ी पेटी में रखे आमों की संख्या आठ छोटी पेटियों में रखे आमों की संख्या से चार अधिक है। यदि बड़ी पेटी में सौ आम है तो प्रत्येक छोटी पेटी में कितने आम होंगे? तो बड़ी पेटी में यदि सौ आम है, ठीक है, मान लिया ये बड़ी पेटी और इसमें सौ आम है, तो बड़ी पेटी में आम छोटी पेटियों से कितने अधिक है? चार अधिक है, ठीक है, तो छोटी पेटियों में आम होंगे कितने होंगे? कितने होंगे? सौ ऋण चार, सौ में चार घटा देंगे तो छन्नू आम होंगे, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम लिखेंगे कि छोटी पेटियों में, छोटी पेटियों में आम है बराबर सौ ऋण चार बराबर छन्नू, ठीक है। सौ ऋण चार, ये तो हमने आपको समझाने के लिए बता दिया था, ठीक है बच्चों। तो सौ ऋण चार बराबर छन्नू है, ठीक है। अब पेटियाँ कितनी है? आठ है छोटी पेटियाँ, और प्रत्येक पेटी में हमें आम बताने हैं ना, आठ पेटियाँ है और प्रत्येक पेटी में बताने हैं, तो आठ पेटियों में, आठ पेटियों में कुल आम तो इतने हैं, तो आठ पेटियों में आम बराबर छन्नू बट्टे आठ, भाग लगा देंगे, आठ एकम आठ काट देंगे, ठीक है, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, तो यहाँ आ जाएँगे बारह आम, ठीक है, बारह आम। अगला प्रश्न है, निम्न आयत चित्र को देखकर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इस आयत चित्र को हमें देखना और प्रश्नों के उत्तर देना। तो यहाँ आयत चित्र में कक्षा सात के लड़कों की संख्या दे रखी है, संख्या दे रखी है एक दो तीन चार पाँच छह सात तक, और ऊंचाई दे रखी सेंटीमीटर में 125, 130, 135, 140, 145, 150 और 155 सेंटीमीटर। अब हमसे प्रश्न पूछे गए हैं, इस आयत चित्र में क्या सूचना दी जा रही है? तो क्या सूचना दी जा रही है? कक्षा सातवीं, ठीक है, कक्षा सातवीं के लड़कों की संख्या और उनकी ऊंचाई, ऊंचाई सेंटीमीटर में, ठीक है। तो ये सूचना दी जा रही है हमें कि कक्षा सातवीं के लड़कों की संख्या और उनकी ऊंचाई सेंटीमीटर में। किस वर्ग में अधिकतम लड़के हैं? तो अधिकतम लड़के किस वर्ग में हमें दिखाई दे रहा है? सबसे बड़ा वर्ग ये है 135 सेंटीमीटर वाला, तो हम लिख देंगे 135 सेंटीमीटर वर्ग में।
इसके बाद है कितने लड़कों की लंबाई 140 सेंटीमीटर या उससे कम है? तो 140 सेंटीमीटर और उससे कम वाले कितने होंगे? तो 140 सेंटीमीटर पे यहाँ पर है कितने लड़के 140 सेंटीमीटर पे है? पाँच लड़के, ठीक है। और उसके बाद 135 सेंटीमीटर पे है सात लड़के और 130 सेंटीमीटर पे है दो लड़के और 125 सेंटीमीटर पे एक लड़का। तो हम इन सबको जोड़ देंगे, सात और पाँच बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह लड़के हो जाएँगे। तो कितने लड़कों की लंबाई 140 सेंटीमीटर या उससे कम है? तो हम लिख देंगे यहाँ पंद्रह लड़कों की, ठीक है। सबसे कम लड़के किन वर्गों में है? तो सबसे कम लड़के किन वर्गों में है? 125 सेंटीमीटर वर्ग में। तो हम यहाँ लिख देंगे 125 सेंटीमीटर वर्ग में, है ना, वर्ग में। इसके बाद है कितने लड़कों की लंबाई 145 सेंटीमीटर या उससे अधिक है? 145 या उससे अधिक, तो 145 ये है, उससे अधिक ये दो है। तो 145 पे कितने बच्चे हैं यहाँ पे? तीन लड़के हैं। 150 पे दो हैं और 155 पे एक है, ठीक है। तो 155 पे एक है तो हम इनको गिन लेंगे, तीन और दो और पांच और एक छह, तो यहाँ पे आ जाएगा छह। किन किन वर्गों में लड़कों की संख्या बराबर है? तो बराबर संख्या किन किन वर्गों में है? तो यहाँ पे 125 वाले और 155 में बराबर है, उसी प्रकार 150 और 130 वाले में बराबर है। तो किन किन वर्गों में बराबर है तो हम लिख देंगे 125 व 155 में तथा 130, ठीक है, तथा 130 व 150 में, ठीक है। तो इस प्रकार हमने बता दिया। अगला जो प्रश्न नंबर पांचवा है, निम्न मापों के कोण बनाइए। तो इसमें 60 डिग्री का, 30 डिग्री का, 90 डिग्री, 120 डिग्री और 45 डिग्री का कोण बनाना है। तो कोण आप आसानी से बना सकते हो, ठीक है। इसकी सहायता से आप चांदी की सहायता से कोण बना सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको नीचे एक रेखा खींचनी है, ठीक है, और उसको आधार मानकर उसके बिंदु से आपको यहाँ पर रखना है, ठीक है। और यहाँ पे साठ डिग्री का कोण यहाँ पे बन जाएगा, यहाँ साठ का बन जाएगा। उसी प्रकार यहाँ एक सौ, यहाँ पर हमने नब्बे डिग्री का कोण बनाया है, ठीक है। तो इस प्रकार आप आसानी से कोण बना सकते हो। और अब जो नीचे प्रश्न है, प्रश्न नंबर छठा, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। राजू ने एक पुस्तक छत्तीस रुपए पैंसठ पैसे की तथा एक पेन पांच रुपए का खरीदा। यदि उसके पास पचास रुपए हैं तो उसके पास पुस्तक और पेन खरीदने के बाद कितने रुपए शेष रहेंगे, ठीक है। तो उसने पुस्तक कितने में खरीदी, पुस्तक उसने खर्च कितने करे, पुस्तक छत्तीस रुपए, छत्तीस दशमलव छह पाँच में, और पेन जो खरीदा उसने पाँच रुपए में, ठीक है, पाँच में खरीदा तो इनका मूल्य हो गया है दशमलव छः पाँच, छः और पाँच ग्यारह की एक हासिल का एक, तीन और एक चार, ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं तो ज़ीरो ज़ीरो लगा देंगे। तो इकतालीस रुपए पैंसठ पैसे उसने खर्च करे, उसके पास रुपए थे, ठीक है, उसके पास रुपए थे बराबर पचास पचास रुपए थे, और खर्च करे, खर्च कितने करे उसने, इकतालीस दशमलव छह पाँच, इकतालीस दशमलव छह पाँच इसमें से घटा देंगे, इसके पीछे दशमलव लगा के ज़ीरो ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि इधर वाली संख्या में है इसलिए। अब यहाँ पर इधर से हासिल लेना पड़ेगा, तो पांच इसको उधार देगा तो ये हो जाएगा दस, दस इसको उधार दे देगा तो ये दस, और ये हो जाएगा दस, ये हो जाएगा नौ, ये भी नौ, और ये हो जाएगा चार। दस में से पांच गए तो पांच बचे, ठीक है। अब नौ में से छह गए तो तीन बचे, दशमलव नौ में से एक गया तो बचा आठ, और ये हो जाएगा जीरो, तो आठ दशमलव तीन पाँच, ठीक है। कितने पैसे बचे उसके पास, रुपए आठ दशमलव तीन पाँच, ठीक है, आठ दशमलव तीन पाँच। प्रश्न है, अपने घर के किसी एक दरवाजे का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो मान लिया कि हमारे घर का जो दरवाजा है, ठीक है, ये हमने मान लिया कि ये दरवाजा है, ठीक है, और इसकी जो ये लंबाई है ये दो फीट है, और इसकी जो लंबाई है, ठीक है, पांच फीट है ना, लंबा पांच फीट है और दो फीट चौड़ा है। तो अब हम इसका क्षेत्रफल जब निकालेंगे तो ये जो ये जो लंबाई और चौड़ाई है, इसकी लंबाई अधिक है, आमने सामने की लंबाई बराबर है, इधर के आमने सामने की लंबाई बराबर ही होती दरवाजे में, तो ये एक आयत की आकृति का हो जाता है ना। आयत की जो आयत का क्षेत्रफल होता है, आयत का क्षेत्रफल, ठीक है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई, ठीक है। तो क्योंकि दरवाजा भी आयत की आकृति का होता है इसलिए इसमें भी हम लंबाई गुणा चौड़ाई कर देंगे। तो इसकी लंबाई है पांच फीट, चौड़ाई है दो फीट, तो बराबर दस, ठीक है। इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, दस वर्ग फीट, ठीक है, दस वर्ग फीट। तो इस प्रकार हमने दरवाजे का क्षेत्रफल निकाल दिया है। अगला जो इसका खंड ब था वह प्रोजेक्ट कार्य है। विद्यार्थी कम से कम बीस व्यक्तियों, परिवार, रिश्तेदार, पड़ोसी से उनकी जन्मतिथि पूछकर सारणी को पूरा करे एवं सारणी के आधार पर निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दे। तो हमें सारणी पूरी करनी थी बच्चों, आप अपने हिसाब से अपने परिवार के सदस्यों की जन्मतिथि देखकर, क्योंकि यहाँ पे आपको परिवार के व्यक्तियों का नाम या फिर रिश्तेदार का नाम या पड़ोसी का नाम लिखना था, उनसे अपना रिश्ता बताना था और जन्मतिथि में लिखना था उनका दिनांक, माह और वर्ष। तो हमने ये लिख दिया है, ठीक है। आप अपने हिसाब से लिख सकते हो, आपको जो भी पसंद हो अपने रिश्तेदार, दोस्त, पड़ोसी, उनके जो है जन्म दिनांक और महीना और वर्ष लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे डैश कर दिया, मतलब ये सब पड़ोसी है, आप इसके अनुसार भी भर सकते हो। अब यहाँ इसके आधार पर ही इन प्रश्नों के उत्तर आएंगे। तो परिवार में सबसे बड़े सदस्य की आयु कितनी है? इकसठ वर्ष। किन किन सदस्यों का जन्म समान माह में हुआ है? तो समान महीने में मतलब यहाँ पर समान महीने मतलब छठे महीने में किसका हुआ, तो ये भी छह में हुआ, ये भी छह में हुआ है, ये भी छह में, ये भी छह में, तो इन सब के बारे में हमने लिख दिया है। दादी, मैं स्वयं, बुआ और मामा, जो कि समान महीने में इनका जन्म हुआ है। परिवार के कितने सदस्यों को मत देने का अधिकार है, तो उनकी उम्र निकालकर हम बता देंगे। यहाँ पे आएगा बारह सदस्यों को। परिवार में सबसे छोटे सदस्य की आयु कितनी है, तो इसमें ग्यारह वर्ष है, जो कि बहन की आयु है ग्यारह वर्ष। सबसे बड़े सदस्य व सबसे छोटे सदस्य की आयु में कितना अंतर है, तो सबसे बड़े सदस्य जो है दादाजी इकसठ वर्ष के और सबसे छोटी सदस्य बहन है, तो दोनों की आयु का अंतर पचास वर्ष हो गया। मार्च 2021 को आप अपनी आयु की गणना कर पूर्ण वर्षों में लिखे, तो हमने यहाँ पर आयु जो है बारह छह दो हजार सात लिखी है। बच्चों आप अपने अनुसार लिख सकते हो। तो बारह छह दो हजार बीस को तेरह वर्ष पूरे हो रहे हैं और उसके बाद नौ महीने हो रहे हैं। मार्च तक जब गिनेंगे हम तो यहाँ हमने लिख दिया तेरह वर्ष नौ माह। कितने सदस्यों की आयु पच्चीस वर्ष से अधिक है, तो बारह सदस्य। कितने सदस्यों की आयु साठ वर्ष से ऊपर है, तो दो सदस्यों की है। कितने सदस्य अठारह वर्ष की आयु से कम है, तो आठ सदस्य। और सभी सदस्यों की आयु बढ़ते क्रम में लिखे तो आप सबकी आयु निकाल सकते हो, ठीक है, और इसको आप कर लेना सदस्यों की आयु निकाल कर। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर एक ये पूरा चार्ट बनाया था और इसके अनुसार ही प्रश्नों के उत्तर दे रखे हैं। आप अपने अनुसार भी इसको कर सकते हो। तो इस प्रकार ये प्रोजेक्ट कार्य भी पूरा हो गया। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।